Hey guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन के टास्क को देखेंगे। देखिए, यहाँ पर हम लोगों को एक पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड वेव को जनरेट करना है बाय यूजिंग Timer 0, और इसकी जो ड्यूटी साइकिल है वो इनिशियली 0 होगी और टुवर्ड्स 100% हम इसको लेके जाएंगे। और जो भी आप लोगों का यहाँ पर आउटपुट वेवफॉर्म मिलेगी उसको हम लोग आउटपुट यूनिट से कनेक्ट करेंगे। आउटपुट यूनिट यहाँ पर आप लोगों का मोटर हो सकता है या फिर एलईडी हो सकती है। और यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ ध्यान देनी है, जो ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी है वो यहाँ पर हम लोगों की 12 मेगाहर्ट्ज़ है। मतलब कि हम लोगों का जो सीपीयू है वो 12 मेगाहर्ट्ज़ पे ऑपरेट होगा। और 12 मेगाहर्ट्ज़ मैं यहाँ पर इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि हम लोगों के पास जो हार्डवेयर है जिसमें हम लोग इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं वहाँ पर 12 मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल ऑसिलेटर ही लगा हुआ है। और आप लोगों को ये चीज़ें तो पता ही हैं कि, अ, Timer 0 के साथ हम लोगों को कुछ प्री डिफाइंड प्री स्केलर्स मिलते हैं जो कि 8, 64, 256 और 1024 हैं। सो, इन प्री स्केलर्स के करस्पॉन्डिंग हम यहाँ पर अपने कुछ कैलकुलेशंस को देख लेते हैं। अगर आप प्री स्केलर 8 लेंगे तो इसके हिसाब से हम लोगों की जो इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी होगी वो 1500 किलोहर्ट्ज़ आएगी। मतलब कि हम लोगों का जो Timer है वो इस फ्रीक्वेंसी से रन होगा। और कैलकुलेशन के हिसाब से इफेक्टिव जो टाइम आएगा वो आएगा आपका 0.00067 मिली सेकेंड्स। मतलब कि आप लोगों का जो Timer है वो अपनी वैल्यू को इतने मिली सेकेंड्स के बाद इंक्रीमेंट करेगा। और Timer 0 जो है वो हम लोगों का 8 बिट का है, तो आपका ओवरफ्लो जो है वो 0.171 मिली सेकेंड में होगा। मतलब कि आप लोगों की जो ये पल्स होगी इसकी विड्थ 0.171 होगी। तो इसके हिसाब से अगर आप लोग फ्रीक्वेंसी इसकी निकालते हैं तो वो आएगा 5.84 किलोहर्ट्ज़ के आसपास। सिमिलरली आप लोग 64 प्री स्केलर्स के लिए अपनी कैलकुलेशन देख सकते हैं और 1024 के लिए आप लोगों की यहाँ पर इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी जो है वो 11.718 किलोहर्ट्ज़ आएगी और जो इफेक्टिव टाइम होगा हमारा वो 0.853 मिली सेकेंड्स होगा। मतलब कि इतनी मिली सेकेंड्स के बाद हम लोगों का जो Timer है उसकी वैल्यू इंक्रीमेंट होगी और इसके हिसाब से आप लोगों का जो ओवरफ्लो है वो 21.752 मिली सेकेंड्स आएगा। तो इस हिसाब से आपकी जो पल्स है उसकी फ्रीक्वेंसी 45.97 हर्ट्ज होगी। सो, जिस भी डिवाइस को आप लोग यहाँ पर पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड सिग्नल से कंट्रोल करना चाहते हैं उसके लिए मैंने आपको पिछली वीडियो में अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज होती हैं बताया था। तो इन फ्रीक्वेंसीज के हिसाब से ही आप लोगों को यहाँ पर अपने प्री स्केलर्स को सेट करना पड़ेगा। सो, फिलहाल मैं यहाँ पर 1024 को ही अपना प्री स्केलर लूँगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों के पास दो वेव फॉर्म्स हैं। ये जो ऊपर वाली वेवफॉर्म है इसमें इनिशियली हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो ज़ीरो है और धीरे धीरे ये आप लोगों का बढ़ रहा है और एक टाइम पीरियड के बाद ये आप लोगों का 100 परसेंट हो जाएगा। अब जैसे ही ये 100 परसेंट होगा उसके इमीडिएट बाद हम लोग अपना जो ड्यूटी साइकिल है उसको ज़ीरो कर रहे हैं और ज़ीरो होने के बाद अगेन आप लोगों का ये इंक्रीमेंट होगा, फिर 100 होगा, फिर अगेन ज़ीरो होगा, तो ये साइकिल इसमें चलती रहेगी। वहीं दूसरे वेवफॉर्म की अगर हम बात करें तो इस केस में इनिशियली जो ड्यूटी साइकिल है वो ज़ीरो है और उसके बाद धीरे धीरे ये बढ़ के आपके 100 परसेंट होगी और 100 होने के बाद हम लोग यहाँ पर इसको रिवर्स डायरेक्शन में डिक्रीज कर रहे हैं, मतलब कि ज़ीरो से 100 आएगी और 100 होने के बाद अगेन हम लोग इसको टूवर्ड्स ज़ीरो लेके जाएंगे। तो आप इन दोनों में से कोई भी ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर ऊपर वाली वेवफॉर्म को जनरेट कर रहा हूँ और मैं चाहूँगा कि नीचे वाली जो वेवफॉर्म है उसको आप खुद से ट्राई करें। सो नेक्स्ट हम लोग अपने इस टास्क के फ्लो चार्ट को देख लेते हैं। यहाँ पर ये हम लोगों का मेन रूटीन है और ये आप लोगों का सब रूटीन है। तो मेन रूटीन के अंदर सबसे पहले आप लोगों को सी नाम से एक वेरिएबल लेना है और इनिशियली इसकी वैल्यू आप 255 रखेंगे और इसके बाद हम लोग Timer ज़ीरो की जो वैल्यू है उसको इस वैल्यू से कंपेयर करेंगे और जब तक आप लोगों का T C and T zero की वैल्यू 255 से बिलो होगी तब तक आपकी जो कंडीशन होगी वो ट्रू होगी, तो आपका जो पल्स होगा इस केस में वो लो रहेगी। और जैसे ही आपकी कंडीशन फॉल्स हुई तो उस केस में आप लोग अपनी जो पल्स है उसको हाई कर देंगे। तो बेसिकली यहाँ पर होने क्या वाला है, देखिए, जब तक आपकी T C and T zero में वैल्यू 254 रहेगी तब तक हम लोगों का जो पल्स है वो लो रहेगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और जैसे ही आपका ये वैल्यू 255 हुई वैसे ही आपका जो पल्स है वो हाई हो जाएगी और ये पल्स हाई होते ही आप लोगों का जो Timer है वो ओवरफ्लो हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका इंटरप्ट जनरेट होगा और जैसे ही इंटरप्ट जनरेट होगा हम लोगों का सब रूटीन यहाँ पर एग्जीक्यूट होगा। सब रूटीन में बेसिकली आप लोगों को जो सी वेरिएबल था उसकी वैल्यू को डिक्रीमेंट करना है बाय वन और उसके बाद आप चेक करेंगे कि ये वैल्यू ज़ीरो से बिलो तो नहीं है। अगर ये ज़ीरो से बिलो होगी तो आप लोगों को जो सी है उसकी वैल्यू को अगेन 255 कर देना है और उसके बाद आप लोग यहाँ पर फिर से मेन रूटीन में आ जाएंगे। और अगर आप लोगों का जो सी है वो ज़ीरो होगा या फिर ज़ीरो से ग्रेटर होगा तो उस केस में भी आप लोगों को मेन रूटीन में ही आना है। तो यहाँ पर हुआ क्या, देखिए आप लोगों का इनिशियली वैल्यू सी की 255 थी, इसके बाद ये सब रूटीन जब फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा तो उस केस में यहाँ पर सी की वैल्यू 254 हो चुकी होगी। तो अब अगेन यहाँ पर हम लोगों का कंपैरिजन होगा। अब सी की वैल्यू जो है वो 254 हो चुकी है, तो इस केस में जब तक आपका T C and T zero की वैल्यू 253 रहेगी तब तक आप लोगों की ये जो कंडीशन है ट्रू रहेगी। मतलब कि इस केस में आप लोगों का जब तक ये वैल्यू 253 नहीं हो जाती तब तक पल्स लो रहेगी, और जैसे ही ये वैल्यू 254 हो जाएगी तो आप लोगों की ये जो कंडीशन है वो फॉल्स हो गई, तो आपका जो पल्स है वो हाई हो जाएगी। और ये पल्स हाई आपकी तब तक रहेगी जब तक आपका Timer अगेन ओवरफ्लो नहीं हो जाता। तो इसके हिसाब से अगर आप कैलकुलेशन करेंगे तो पाएंगे कि आप लोगों की यहाँ पर जो ड्यूटी साइकिल है वो आएगी 0.39। ओके, अब इसके बाद अगेन हम लोगों का जो Timer है वो ओवरफ्लो होगा, आपका जो सी की वैल्यू है वो अगेन डिक्रीमेंट होगी। अब ये आपकी 253 हो जाएगी। अब ये 253 हुई, फिर से आप लोग यहाँ पर कंपैरिजन करेंगे, यहाँ पर फिलहाल आपकी जो कंडीशन है फॉल्स है, तो अगेन हम लोगों का मेन रूटीन आएगा। अब मेन रूटीन में हम लोगों का फिर से कंपैरिजन होगा, यहाँ सी की वैल्यू 253 है, तो जब तक आपका T C and T zero की वैल्यू 252 नहीं होती तब तक आपका ये जो पल्स है वो लो रहेगी, और जैसे ही ये वैल्यू आपका 253 हो जाएगी वैसे ही आपका जो पल्स है वो अगेन हाई हो जाएगी, और एक तब तक हाई रहेगी जब तक आपका Timer ओवरफ्लो नहीं होता, मतलब कि आपका जो T C and T zero की वैल्यू है वो 255 नहीं हो जाती। तो इस केस में हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो आपका 0.78% आएगा। तो ऐसे ही हम लोगों का ये जो सी वेरिएबल है इसकी वैल्यू वेरी होती रहेगी और उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों का जो ये पल्स है इसकी विड्थ भी चेंज होती रहेगी। अब जब आप लोगों का ये जो सी वेरिएबल है इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, उस कंडीशन में देखिए क्या होगा, आप लोगों का ये जो सी है वो ज़ीरो है और आपका जो T C N T zero है वो ओवरफ्लो के बाद वो भी ज़ीरो हो जाता है। तो ये कंडीशन आप लोगों की यहाँ पर कभी भी सेटिस्फाई नहीं होगी, मतलब कि ये कभी भी ट्रू नहीं होगी क्योंकि zero is not less than zero. तो इस केस में हम लोगों का जो पल्स है वो हाई रहेगी और ये पल्स आप लोगों की पूरे ड्यूरेशन के लिए हाई रहेगी। मतलब कि हम लोगों का जो Timer है वो ज़ीरो से स्टार्ट हुआ और आपकी यहाँ पर जो कंडीशन है वो फॉल्स हुई, तो ये जो वैल्यू आपकी Timer की है वो जब तक 255 रीच नहीं हो जाती तब तक हम लोगों का जो पल्स है वो हाई रहेगी। मतलब इस केस में आप लोगों को जो ड्यूटी साइकिल मिलेगी वो 100% मिलेगी। अब इसके बाद देखिए हम क्या कर रहे हैं, जैसे ही आपकी ये वैल्यू सी की ज़ीरो हुई उसके बाद अगेन यहाँ पर डिक्रीमेंट हुआ तो आपकी सी की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। तो इस केस में ये जो कंडीशन है ट्रू है, तो अगेन आपका जो सी है उसकी वैल्यू 255 हो गई। तो फिर से यहाँ पर आप लोगों का क्या होगा, जो ड्यूटी साइकिल है वो ज़ीरो हो जाएगी और अगेन ये जो चीज़ आपकी बार बार रिपीट होती रहेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का टाइम है, बेसिकली फर्स्ट ओवरफ्लो हम लोगों का जब होगा उस समय आपका जो ड्यूटी साइकिल है वो ज़ीरो रहेगी, और जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे जब आपका टू फिफ्टी फिफ्थ ओवरफ्लो होगा तो उस कंडीशन में जाके आप लोगों को यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ड्यूटी साइकिल मिलेगी। मतलब कि आप कह सकते हैं कि 5.546 सेकेंड्स के बाद आप लोगों को 100% ड्यूटी साइकिल मिलेगी।
ओके, सो देख सकते हैं आप लोग, ये हम लोगों का सिमुलेशन है अपने इस टास्क के लिए। यहाँ पर आप लोगों को Atmega8 को यूज़ करना है और इसके साथ हम लोग यहाँ पर एक क्रिस्टल ऑसिलेटर यूज़ करेंगे जिसकी फ्रीक्वेंसी 12 मेगाहर्ट्ज़ होगी। इनिशियली इसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू कुछ और हो सकती है, इसको आप लोगों को 12 मेगाहर्ट्ज़ करना है। उसके लिए आप यहाँ पर डबल क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपनी वैल्यू को चेंज कर लेंगे। और साथ में ही आप लोगों को यहाँ पर दो कैपेसिटर्स लगाने हैं जो कि 22 पिको फेरेट के होंगे और इनको आप यहाँ से ग्राउंड कर देंगे। और साथ में ही आप लोगों को यहाँ पर एक ऑसिलोस्कोप और एक एलईडी कनेक्ट करनी है PB1 के साथ। यहीं से आप लोग बेसिकली पल्स को जनरेट करेंगे और मॉनिटर करेंगे। और एक चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान देनी है, जब भी आप एक्सटर्नल यहाँ पर क्रिस्टल लगाएंगे तो उस केस में आपको यहाँ पर अपने कंट्रोलर के कुछ प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना होगा। तो यहाँ से आपको डबल क्लिक करना है और मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को अपना जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी है वो जो बाहर आपने क्रिस्टल लगाया है उसके हिसाब से चेंज करनी है। फिलहाल हम लोग 12 मेगाहर्ट्ज़ का यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको one two zero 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 यहाँ पर वैल्यू लिखनी है। और इसके बाद यहाँ पर आपका जो C K S E L fuse है इसको भी आप लोगों ने यहाँ पर एक्सटर्नल करना है। वैसे आप लोगों का ये जो है बाय डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट होगा, बट आप लोगों को यहाँ पर अगर एक्सटर्नल यूज़ कर रहे हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग जो भी आपका ऑप्शन होगा यहाँ पर उसको आपने सेलेक्ट करना है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर ध्यान देनी है। सो नेक्स्ट हम लोग अपनी यहाँ पर प्रोग्रामिंग को देख लेते हैं। तो प्रोग्रामिंग में सबसे पहले हम लोगों को सीपीयू की फ्रीक्वेंसी डिफाइन करनी है। फिलहाल हम लोग यहाँ पर 12 मेगाहर्ट्ज़ यूज़ करने वाले हैं, तो उसके लिए आप लोगों को hash define F underscore C P U one two zero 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 U L लिखना होगा। यू एल बेसिकली आप लोगों का यहाँ पर लॉन्ग इंट है। इसके बाद हम लोगों को A V R slash I O dot H नाम की हेडर फाइल को इंक्लूड करना है और हम लोग यहाँ पर इंटरप्ट को भी यूज़ करने वाले हैं, तो इसके लिए आप लोगों को A V R slash interrupt dot H नाम की हेडर फाइल को भी इंक्लूड करना है। नेक्स्ट आप लोगों ने देखा था हम लोग फ्लो चार्ट में सी नाम का एक वेरिएबल यूज़ कर रहे थे, तो उसी वेरिएबल को आप लोगों को यहाँ पर डिक्लेयर करना है ग्लोबली। ओके, तो मैंने इसका नाम जो है वो चेंज कर दिया है, काउंट इसको रखा है और इसकी इनिशियली जो वैल्यू है आप लोगों ने 255 देनी है। और इसके बाद हम लोगों का यहाँ पर मेन फंक्शन आएगा। मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले हम लोगों को PB1 और PB2 को एज आउटपुट लाइन डिफाइन करनी है, तो उसके लिए आप लोगों ने DDRB जो रजिस्टर है उसमें ये वैल्यूज़ कुछ डाल दी और चाहे तो आप लोग यहाँ पर ज़ीरो एक्स ज़ीरो सिक्स भी लिख सकते हैं। अब इसके बाद आपका जो ये लाइंस होंगी इनमें इनिशियली जो वोल्टेज होगा वो ज़ीरो मिलना चाहिए, तो उसके लिए आप लोगों ने port B is equal to ऑल जीरोज यहाँ पर लिख दिए। तो इनिशियली होगा क्या आप लोगों का यहाँ पर ये जो दो लाइंस थी वो एज आउटपुट लाइन डिफाइन हुई और इन लाइंस में आप लोगों को जो है वोल्टेज वो ज़ीरो मिलेगा। नेक्स्ट आप लोगों को Timer ज़ीरो के लिए क्लॉक सोर्स और प्री स्केलर को सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए आप लोगों को T C C R zero जो रजिस्टर है इसकी इन दोनों बिट्स को सेट करना पड़ेगा। और इनिशियली जो आपका Timer है उसकी जो वैल्यू होगी वो ज़ीरो ज़ीरो होगी, तो वो आप लोगों ने यहाँ पर T C and T zero में दे दी। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर लोकल इंटरप्ट को इनेबल करना है और ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करना है। तो लोकल के लिए आप लोगों ने यहाँ पर टी I am S के में जो ये बिट थी इसको हाई किया और उसके बाद आपने एस ई आई नाम से जो फंक्शन है उसको यहाँ पर कॉल किया, तो इससे आप लोगों का जो ग्लोबल इंटरप्ट था वो इनेबल हो जाएगा। इसके बाद हम लोगों के पास एक वाइल लूप है जो कि इनफाइनाइट है और नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर अपनी कंडीशंस चेक कर रहे हैं। जब तक आप लोगों का T C and T zero की वैल्यू लेस देन काउंट होगी तब तक हम लोग पी बी वन में जो पल्स है उसको लो रखेंगे और जैसे ही आप लोगों का काउंट की वैल्यू इक्वल हुई T C and T zero के या फिर उसके ग्रेटर हुई, वैसे ही आप लोग पी बी वन जो पल्स है उसको हाई कर देंगे। तो ये जो चीज़ है आप लोगों की बार बार होती रहेगी और इस बीच में जैसे ही आपका इंटरप्ट आएगा वैसे ही आप लोगों का ये जो I S R है वो एग्जीक्यूट होगा। I S R में बेसिकली आप लोगों ने जो काउंट की वैल्यू है उसको डिक्रीमेंट करना है बाय वन और इसके बाद आप लोगों को चेक करना है कि ये वैल्यू ज़ीरो से लेस देन है या नहीं। अगर ये वैल्यू आपकी ज़ीरो से लेस देन है तो आप लोगों ने काउंट की वैल्यू को अगेन 255 इनिशियलाइज करना है। सो, ये हम लोगों का प्रोग्राम है इस टास्क के लिए। तो नेक्स्ट हम लोग इसको यहाँ से बिल्ड कर लेते हैं। सो, बिल्ड हो चुका है हम लोगों का ये प्रोग्राम। तो नेक्स्ट हम लोग इसको सिमुलेट करके देख लेंगे। तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर डबल क्लिक करना है और उसके बाद जो भी आपकी हेक्स फाइल होगी आप उसको सेलेक्ट करेंगे। और एक चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान देनी है, आपका जो C K S E L fuse है इसको आप लोगों ने 8 मेगाहर्ट्ज़ टू 12 मेगाहर्ट्ज़ के बीच वाला सेलेक्ट करना है और उसके बाद जो भी आपकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी होगी वो आप लोगों को यहाँ पर लिखनी है। इसके बाद आप यहाँ से ओके प्रेस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग अपने सिमुलेशन को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को यहाँ पर जो एलईडी है यहाँ पर आउटपुट देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सिमुलेशन सॉफ्टवेयर में एग्जैक्टली आउटपुट यहाँ पर नहीं मिलता है। फिलहाल हम लोगों को कंसंट्रेट करना है अपनी वेव फॉर्म्स में। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूँ और आप देख सकते हैं हम लोगों का जो ड्यूटी साइकिल है वो इनिशियली ज़ीरो रहेगा और उसके बाद ये धीरे धीरे आपका बढ़ता रहेगा, मतलब कि ऑन टाइम आपका इंक्रीज होगा, ऑफ टाइम डिक्रीज होगा और अगेन जब ये 100% हो जाएगा तो फिर अगेन ये ज़ीरो हो जाएगा, फिर 100 होगा। यहाँ पर आप अगर टाइमिंग मेजर करना चाहे तो वो कर सकते हैं।
ओके, सो ये हम लोगों का ज़ीरो सेकेंड्स है। इसके बाद ये आप लोगों का टोटल ऑन टाइम है और इसके बाद ये ऑफ टाइम है। तो on time plus off time हम लोगों का टोटल टाइम बेसिकली होता है जो कि 21.75 मिली सेकेंड्स आ रहा है। और इसी टाइम में हम लोगों का जो Timer है वो भी ओवरफ्लो होता है। सो नेक्स्ट इस चीज़ को हम लोग अपने हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेते हैं। हार्डवेयर में मैं जो आउटपुट डिवाइस है वो मोटर लेने वाला हूँ। तो मोटर के लिए वैसे हम लोगों का जो फ्रीक्वेंसी है वो किलो हर्ट्ज में होना चाहिए, बट हम लोगों ने यहाँ पर हर्ट्ज में लिया है। It's all right, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा हम लोगों की मोटर को यहाँ पर, मतलब जो स्मूथनेस हम लोगों को मिलनी चाहिए थी वो यहाँ पर नहीं मिलेगी, बट हमको यहाँ पर सिर्फ एक आउटपुट देखना है तो वो हम लोग देख लेंगे।
सो, देख सकते हैं आप लोग, ये हम लोगों का Atmega8 डेवलपमेंट बोर्ड है। यहाँ पर ये आपकी Atmega8 IC है और इसी से इंटरनली कनेक्टेड हम लोगों की एक L two nine three D I C है, जिससे कि हम लोग अपनी मोटर को ड्राइव करेंगे। और यहाँ पर आप लोगों की ये मोटर है जो कि 9 Voltz की है और इसी मोटर से हम लोगों की यहाँ पर ये एक एलईडी भी कनेक्टेड है, ये बेसिकली सीरीज़ में कनेक्टेड है। तो स्टार्ट करता हूँ मैं इसको यहाँ से। तो आप देख सकते हैं हम लोगों की जो एलईडी है और जो मोटर है उसकी स्पीड पहले एकदम कम रहेगी और इंटेंसिटी एकदम आपकी ज़ीरो रहेगी और धीरे-धीरे इंटेंसिटी आपकी बढ़ती रहेगी देखिए। और जैसे जैसे आपकी एलईडी की इंटेंसिटी बढ़ेगी वैसे वैसे आप देख पाएंगे उधर आपकी जो मोटर है उसकी स्पीड भी बढ़ रही है। सो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर फिर भी कोई आपके डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।